नहीं बनने देंगे मंदिर, उपद्रवियों ने किया हमला, पुलिस पर किया पथराव, पुलिस ने प्रोपेगेंडा किया फेल। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। हाल ही में मुरादाबाद से चामुंडा मंदिर के निर्माण की खबर आई थी, जिसमें मंदिर निर्माण को लेकर हिंदू और मुस्लिम पक्ष के बीच विवाद हुआ था। इतना ही नहीं, इस दौरान मामले को शांत कराने गई पुलिस पर कट्टरपंथियों ने पथराव भी किया था। लेकिन अब इस्लामी कट्टरपंथी और लेफ्ट लिबरल गिरोह फेक न्यूज फैला रहे हैं कि चामुंडा माता मंदिर अवैध रूप से बन रही थी और पुलिस ने मुस्लिमों पर हमला किया, जिसके बाद पुलिस ने इस्लामी कट्टरपंथियों का प्रोपेगेंडा फेल कर दिया है। तो आज इसी प्रोपेगेंडा से पर्दा हटाएंगे। मामला उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद जिले का है, जहां Mudhapande थाना क्षेत्र में एक चामुंडा माता मंदिर का बाउंड्री का निर्माण कार्य चल रहा था, लेकिन कुछ कट्टरपंथियों को ये रास नहीं आया और चार दीवारी के निर्माण का मुस्लिम पक्ष ने विरोध किया। हंगामे की सूचना के बाद मौके पर पुलिस पहुंच गई और निर्माण कार्य रुकवा दिया गया। इसी बीच मंगलवार 19 दिसंबर 2023 को एक बार फिर से मंदिर की चार दीवारी का निर्माण कार्य शुरू हुआ तो मुस्लिम पक्ष ने मंदिर के सामने के कब्रिस्तान की बाउंड्री बनानी शुरू कर दी और इसको लेकर फिर विवाद होने लगा। इलाके में दो समुदाय के आमने सामने आने से सांप्रदायिक तनाव फैल गया और हालात तनावपूर्ण हो गए। सूचना पाकर मौके पर पुलिस पहुंची, तभी बातचीत के दौरान ही मुस्लिम पक्ष पत्थरबाजी करने लगा। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। जब पुलिस ने बल प्रयोग करके उपद्रवियों को काबू करना चाहा तो पत्थरबाज पुलिस पर से ही भिड़ गए। पत्थरबाजी की चपेट में महिला कांस्टेबल भी आई है। हालांकि पुलिस ने उपद्रवियों पर काबू पा लिया। चौकी in charge sub inspector Surendra Kumar की तहरीर पर अब्दुल्ला और रहीस सहित कुल 34 आरोपियों पर FIR दर्ज करके 5 लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये घटना मंगलवार 19 दिसंबर 2023 की है। फेक न्यूज फैला रहे कट्टरपंथी। वहीं अब इस मामले में इस्लामी कट्टरपंथी फेक न्यूज फैला रहे हैं, जिससे कि वो सही साबित हो सके। चाहे इस घटना को लेकर एक्स हैंडल पर लिखा गया है कि UP police anti social elements के साथ मिलकर महिलाओं पर लाठीचार्ज क्यों कर रही है, उन गुंडों पर कार्रवाई करने के बजाय पुलिस लोगों की पिटाई कर रही है। इस मामले को शौकत जी देखें और जरूरी कदम उठाएं। यहां पर आपको बता दें कि शौकत ओवैसी के एआईएमआईएम के यूपी अध्यक्ष हैं। वहीं इस वीडियो को शेयर करते हुए एक और ट्वीट किया गया है और लिखा गया है कि पुलिस कर्मियों ने जिले के Mudhapande इलाके में एक समुदाय के धार्मिक स्थल के निर्माण का कथित तौर पर विरोध करने वाले दूसरे समुदाय के लोगों पर हमला किया।
खुलेआम लाठी चार्ज किया गया। समूह ने पथराव भी किया क्योंकि निर्माण को लेकर शुरुआती बहस जल्द ही बड़े विवाद में बदल गई। वहीं सबा खान नाम के एक एक्स हैंडल पर लिखा गया है कि यूपी के मुरादाबाद के Mudhapande कस्बे में पुलिस ने असामाजिक तत्वों के साथ मिलकर मुस्लिम महिलाओं पर लाठीचार्ज किया।
पुलिस ने खोली कट्टरपंथियों की पोल।
जहां इस्लामी कट्टरपंथी सोशल मीडिया पर इस बात को जोर शोर से प्रसारित कर रहे हैं कि हिंदू पक्ष मुस्लिम बहुल इलाके में अवैध तरीके से मंदिर निर्माण कर रहा है। इसका मुस्लिमों ने विरोध किया और निर्माण को हटाने की मांग की तो पुलिस ने उन पर ही हमला किया। कट्टरपंथियों के मुताबिक पुलिस ने अल्पसंख्यकों के की हितों की रक्षा करने के बजाय कथित तौर पर हिंदुओं के साथ मिलकर मुस्लिम महिलाओं पर हमला कर दिया और पुलिस ने मुस्लिम समुदाय के खिलाफ एक तरफा कार्रवाई की है, जबकि मंदिर की जमीन के कागजात भी नहीं दिखाए जा रहे हैं और जबरन निर्माण कराया जा रहा है। लेकिन अगर मामले को अच्छे से देखा जाए तो ये साफ है कि मुस्लिम भीड़ ने पहले पुलिस पर हमला किया और फिर चामुंडा माता मंदिर की चारदीवारी बना रहे हिंदुओं को भी निशाना बनाया। ये मंदिर निजी जमीन पर बनाई गई है, जहां मुस्लिम समुदाय के लोगों ने इस मंदिर को अवैध बताया है, तो वहीं पुलिस ने मामले की जांच की और पाया कि ये मंदिर निजी जमीन पर बना है। ऐसे में विरोध प्रदर्शन करने की वजह कोई भी नहीं है। इसके बावजूद महिलाएं और नाबालिग के साथ-साथ मुस्लिम भीड़ ने मंदिर की चार दीवारी के निर्माण का विरोध किया और पुलिस के साथ ही स्थानीय हिंदुओं पर पत्थरबाजी की। वहीं इस मामले में दर्ज की गई FIR में लिखा है कि
मुस्लिम समुदाय के लोग, जिसमें महिलाएं भी शामिल थी, उन्होंने पुलिस वालों पर पत्थरबाजी की, अधिकारियों के साथ बदतमीजी की और गाली गलौज की। मुस्लिम भीड़ ने ड्यूटी पर तैनात अधिकारियों को निशाना बनाया, जिसके बाद पुलिस ने आत्मरक्षा में सबको तितर-बितर करने की कार्रवाई की।
जहां एक तरफ लेफ्ट लिबरल गिरोह और इस्लामी कट्टरपंथी समूह से ये बात प्रचारित कर रहे हैं कि चामुंडा माता से जुड़ा निर्माण अवैध है, जबकि FIR की कॉपी में साफ लिखा गया है कि मुस्लिम समुदाय ने मंदिर के सामने ही सरकारी जमीन पर कब्जा करके उस पर अवैध निर्माण शुरू कर दिया। इसमें कहा गया है कि मंदिर से सिर्फ 50 मीटर की दूरी पर सरकारी जमीन है। FIR के मुताबिक हिंदुओं ने सरकारी जमीन पर बने मुस्लिम कब्रिस्तान की चारदीवारी बनने का विरोध किया, जो राज्य सरकार की संपत्ति है। इस बारे में पुलिस को सूचना भी दी गई कि मुस्लिम सरकारी जमीन पर कब्जा कर रहे हैं और उन्हें ऐसा करने से रोका जाए। इसके बाद पुलिस ने मामले की गंभीरता का संज्ञान लिया और कार्रवाई की। अब्दुल्ला और जैबुनिशा नाम की महिला के साथ मुस्लिम पक्ष ने पुलिस के साथ बातचीत में सहयोग नहीं किया और अपने समूह के लोगों को सरकारी जमीन पर अवैध निर्माण को जारी रखने का लिए उकसाया। उनका कहना था कि हिंदू जिस मंदिर की चार दीवारी का पुनर्निर्माण कर रहे हैं वो अवैध है, पहले उसे रोका जाए। इस पर पुलिस ने उन्हें बताया कि मंदिर निजी जमीन पर बन रहा है, जबकि उनके द्वारा कराया जा रहा निर्माण सरकारी जमीन पर है।
वहीं FIR की कॉपी में साफ तौर पर लिखा गया है कि 19 दिसंबर को दोपहर साढ़े बारह बजे आरोपी, जिसमें महिलाएं भी शामिल हैं, इकट्ठा हुए और उनके समुदाय द्वारा सरकारी जमीन पर कराए जा रहे अवैध निर्माण को सही ठहराया और मंदिर के निर्माण कार्य का विरोध करना शुरू कर दिया। पुलिस ने सभी लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की।
चौंतीस आरोपियों पर FIR दर्ज।
हालांकि महिलाओं सहित 19 लोगों ने पुलिस पर हमला कर दिया। उन पर पथराव के साथ ही पुलिस अधिकारियों के साथ गाली गलौज की गई। इसके बाद पुलिस ने भीड़ को तितर-बितर किया और 5 आरोपियों को मौके से गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने आत्मरक्षा में कदम उठाया था। साथ ही इस मामले में 14 अन्य लोगों के खिलाफ भी शिकायत दर्ज कराई है। पुलिस ने इस मामले में जिन 19 लोगों के खिलाफ FIR दर्ज की है, उसमें जैबुल निशा नाम की महिला भी शामिल है। वो खुद को वकील बता रही है और उसने पुलिस की चेतावनी के बावजूद मुस्लिमों से निर्माण कार्य जारी रखने को उकसाया था। जैबुनिशा ने मंदिर के पहले से बने होने को स्वीकार किया। साथ ही ये भी कहा कि हिंदू पक्ष मंदिर का विस्तार कर रहा है। हालांकि पुलिस का कहना है कि सात हिंदू पक्ष अपनी जमीन पर निर्माण कार्य करवा रहा था और ये काम गैर कानूनी नहीं था। वहीं मुरादाबाद पुलिस के एडिशनल एसपी ने कहा कि दूसरे समुदाय के लोगों ने हंगामा किया, जिसके बाद पुलिस ने 5 लोगों को गिरफ्तार किया है। इस मामले की आगे जांच जारी है। वहीं आपको बता दें कि मुरादाबाद पुलिस द्वारा दर्ज कराई गई FIR में जो 19 नाम है, उनमें अब्दुल्ला, रईस, इसरार, फहीम, तौसिब, जैबुनिशा महिला, नविश, मजमुल, नवेज, कामिल, मासू अली, इलियास, रवीक, रिहान, करार, जावेद, नजाकत, नादिर जाबिर और 15-20 अन्य अज्ञात लोगों के नाम हैं। पुलिस ने बताया कि महिला समेत आरोपियों ने पुलिस पर पथराव किया था। वहीं पुलिस ने मामले में अब तक अब्दुल्ला, रहीस, इसरार, फहीम और तौसिफ को गिरफ्तार कर लिया है। बाकी आरोपियों की तलाश जारी है और उनकी गिरफ्तारी के लिए दबिश दी जा रही है। FIR सुरेंद्र सिंह नाम के एक पुलिसकर्मी की शिकायत के आधार पर दर्ज कराई गई थी। पुलिस ने मामले में आईपीसी की धारा 147 दंगा फैलाना, धारा 148 जानलेवा हथियारों के साथ दंगा करना, एक सौ उनचास गैरकानूनी रूप से जमा होना, 332 सरकारी कर्मचारी के काम में बाधा पहुंचाना, 353 शांति भंग करने के उद्देश्य से गाली गलौज करना और 506 आपराधिक कृत्य को अंजाम देना जैसी धाराओं में केस दर्ज किया है। साथ ही आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 1932 की धारा 7 भी लगाई गई है। आज के खास शो में हमने देखा कैसे इस्लामी कट्टरपंथी फेक न्यूज फैलाकर अपने को पीड़ित बता रहे हैं, जबकि असली गुनहगार वही हैं। खैर, पुलिस ने इनका पूरा का पूरा प्रोपेगेंडा फेल कर दिया है। इस मामले में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं। देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।